Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. Class tenth की हिंदी की 69 वर्कशीट है बेटा तेरह तारीख की। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हम सभी ने फादर कामिल बुल्के के व्यक्तित्व की एक झलक मात्र को जाना। संस्मरण विधि से हमें इसके बारे में जानकारी प्राप्त हुई। बाकी बातें लिखी हुई हैं पहले ही पिछले वाली, तो आगे चलते हैं। फादर को याद करना एक उदास संगीत को सुनने जैसा है। उनको देखना करुणा के निर्मल जल में स्नान करने जैसा था और उनसे बात करना कर्म के संकल्प से भरना था। मुझे परिमल के वे दिन याद आते हैं जब हम सब एक पारिवारिक रिश्ते में बंध बंधे जैसे थे, जिसके बड़े फादर फुलके थे। हमारे हंसी मजाक में वे निर्लिप्त शामिल रहते थे। हमारी गोष्ठियों में वे गंभीर बहस करते, हमारी रचनाओं पर बेबाक राय और सुझाव लेते थे और हमारे घरों के किसी भी महत्व और संस्कार में वे बड़े भाई और पुरोहित जैसे खड़े होकर हमें आशीषों से भर देते थे। मुझे अपना बच्चा और फादर का उसके मुख में पहली बार अन्न डालना याद आता है और नीली आंखों की चमक में तैरता वात्सल्य भी जैसे किसी ऊंचाई पर देवदारू की छाया में खड़े हों। कहाँ से शुरू करें? इलाहाबाद की सड़कों पर फादर की साइकिल चलती दिख रही है। वह हमारे आसपास आकर रुकती है, मुस्कुराते हुए उतरते हैं। देखिए देखिए, मैंने उसे पढ़ लिया है और मैं कहना चाहता हूँ। आवेश में देखा, ममता में, प्यार में लबालब छलकता महसूस किया है। अक्सर उन्हें देखकर लगता था कि बेल्जियम में इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष में पहुंचकर उनके मन में सन्यासी की इच्छा कैसे जाग गई जाग गई, जबकि घर भरा पूरा था, दो भाई थे और माता पिता भी थे। फादर को याद करना किसके समान लगता है? तो एक ऐसा लगता है जैसे क्या सुन रहे हो, संगीत सुन रहे हो उदासी का। लेखक को सबसे ज़्यादा क्या याद आता है? परिमल के दिन। फादर के परिवार में कौन कौन थे? तो उसका उत्तर ये रहा, पूरा परिवार था। प्यार में लबाबलू छलकने के आशय को अपने शब्दों में लिखिए। इसका अर्थ है या इसका आशय है भरपूर प्यार होना। फादर की उपस्थिति देवदारू की छाया जैसी क्यों लगती थी? तो उसका उत्तर ये रहा, राइट। फिफ्थ है बेटा ये।
उसके बाद आपको कठिन शब्द छांटने हैं, तो कठिन शब्द आप बिल्कुल जो भी आपको कठिन लगे वो मान सकते हो, जैसे उदास, इसका मतलब आप लिख सकते हो कि नाराज़ है कोई व्यक्ति या परेशान होना, राइट। ऐसे ही और कोई भी शब्द आप देख सकते हो जो आपको लगता हो कि निर्लिप्त, इसका मतलब हो सकता है संपूर्ण रूप से शामिल होना। तो ऐसे आप और भी मतलब निकाल सकते हैं अपने हिसाब से जो आपको ठीक लगते हो। अब मुझे परिमल के दिन याद आते हैं, मैं परिमल शब्द पर जानकारी एकत्रित करें, आइए देखते हैं। तो भाई देखो, परिमल शब्द पे मेरे को इतनी जानकारी मिली, बाकी आप भी कोशिश कर सकते हैं कि एक साहित्यिक संस्था थी जिसका गठन लेखक फादर और उनके साथियों ने मिलकर किया था। लेखक को परिमल के दिन याद आते थे क्योंकि इसमें पारिवारिक रिश्ते से बंधे थे और सभी लोग मिलकर अपना अपना कार्य करते थे। Thank you so much for watching the video friends.